हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे मार्केटिंग का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक product या market expansion grid. इसमें कई बार क्या पूछे जाते हैं कि Market penetration क्या होता है, diversification क्या होता है। तो इनको जानने से पहले हमें product या market expansion grid के मीनिंग को जानना होगा, क्योंकि मीनिंग में ही इन वर्डों को यूज किया जाता है, तो उसके बाद ही हम इनको क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो इसका मीनिंग क्या है, a portfolio planning tool for identify company. क्या है ये, एक प्लानिंग टूल है, किसको आइडेंटिफाई करने, करने का, कंपनी की growth opportunity through market penetration, market development, product development और diversification. यानी कि ये एक क्या है, प्लानिंग टूल है। हम प्लानिंग करते हैं किस लिए, कंपनी की ग्रोथ के लिए, अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट उठाने के लिए, किन के थ्रू, Market penetration के थ्रू, Market development के थ्रू, product development या diversification. यानी कि इन चारों में से कोई भी हम यूज कर सकते हैं। तो अब हमें ये तो पता चल गया कि market expansion grid होता क्या है, बट जो ये इसमें वर्ड यूज हुई है market penetration, market development, product development और diversification, ये तो हमने पहली बार सुने हैं, तो इनका मीनिंग भी क्लियर होना जरूरी है, तभी हमें ये डेफिनेशन क्लियर होगी। और इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, डेफिनेशन से कोई क्वेश्चन नहीं आता। आपसे ये पूछा जाएगा कि Market penetration है, एक एग्जाम्पल दे दिया जाएगा, उसके थ्रू आपसे पूछा जाएगा कि ये किसका एग्जाम्पल है। तो देखो, अगर ये कहा गया है एग्जिस्टिंग मार्केट, यानी कि, कि एक कंपनी थी जो पहले इंडिया में बिजनेस करती थी, वो अब भी इंडिया में ही बिजनेस कर रही है और उसी product को सेल कर रही है, तो एग्जिस्टिंग मार्केट, एग्जिस्टिंग product, उसको हम क्या बोलेंगे, Market penetration. और अगर वही product पहले जैसे इंडिया में सेल करती थी, उसके बाद किसी दूसरे देश यानी कि ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका में भी सेल करना स्टार्ट कर दिया है, तो वो क्या हो जाएगी, वो मार्केट उनके लिए क्या हो जाएगी, नई हो जाएगी। बट product कैसा रहेगा, एग्जिस्टिंग, उसी product को, तो वो क्या होगा हमारा Market development. हम अपनी मार्केट को क्या कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, उसको बढ़ा रहे हैं। उसके बाद है एग्जिस्टिंग मार्केट और न्यू product. इंडिया में पहले हम एक product को सेल करते थे, अब हम उसी मार्केट में यानी कि इंडिया में ही किसी दूसरे product को लेके आए हैं, तो उसे बोलते हैं product development. क्यों? क्योंकि अब हम पहले जो हमारा ओल्ड product था अब उसकी जगह पर या तो कोई अलग product लेके आए हैं या फिर उसी में कुछ हमने सुधार करके, यानी कि उसकी क्वालिटी इंक्रीज करके product लॉन्च किया है, तो उसे बोलते हैं product development. क्योंकि अब हम क्या कर रहे हैं, product को डेवलपमेंट कर रहे हैं, यानी कि product की क्वालिटी को इंक्रीज कर रहे हैं। उसके बाद है diversification. diversification का मतलब क्या होता है, न्यू मार्केट न्यू product, यानी कि नई ही मार्केट है और नया ही product है। जैसे हमने कोई भी product लॉन्च किया है तो उसके लिए स्टार्टिंग में वो नई मार्केट होती है, या फिर कोई कंपनी पहले भी किसी product को सेल कर रही है। It means कहने का मतलब क्या है, नए product को या फिर कोई उसमें इम्प्रूवमेंट करके उसे भी हम क्या कहेंगे, नया product ही कहेंगे। उसे किसी नई मार्केट में जहां पर वहां उस product को पहले लॉन्च नहीं किया गया है, वहां पर क्या करना, उसको product को सेल करना, उसे हम क्या कहेंगे, diversification. तो मोस्टली diversification या Market penetration से क्वेश्चन आता है, क्योंकि इन दोनों से तो क्या है, हम वैसे भी अंदाजा लगा के, यानी कि बहुत जल्दी ही क्लियर हो जाता है कि भाई नई मार्केट है तो जाहिर सी बात है मार्केट को डेवलपमेंट कर रही हैं, और अगर नया product है तो product को डेवलपमेंट कर रही हैं। इन दोनों में कंफ्यूजन होती है, तो आज आपकी शायद वो कंफ्यूजन भी क्लियर हो गई होगी कि दोनों चीज ओल्ड हैं, यानी कि दोनों चीज एग्जिस्टिंग है, मार्केट भी और product भी। तो Market penetration दोनों चीजें नई है, न्यू मार्केट न्यू product, तो diversification, और एक नई है मार्केट और product ओल्ड है तो मार्केट का डेवलपमेंट हो रहा है, और product नया है और मार्केट पुरानी है तो product का डेवलपमेंट हो रहा है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि market expansion grid क्या होता है। इसे कई बार स्टूडेंट ये कहते हैं कि मैम बहुत ही डिफिकल्ट है, क्लियर नहीं हो रहा है। I hope हमारे वीडियो से आपको क्लियर हो गया होगा, और अगर कहीं पर भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेशन में ज़रूर लिखिए, और अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलें। Thank you for watching this video and please subscribe and share my channels. Thank you.